Hello and welcome to my channel. कैसे हैं आप सभी? एक बार फिर स्वागत है आपका इस वीडियो में। दोस्तों, Traditional Publishing क्या है, Traditional Publishing में कितना खर्चा आता है, क्या हमको Traditional Publishing करनी चाहिए या सेल्फ पब्लिशिंग की तरफ जाना चाहिए, बहुत सारे क्वेश्चंस इस वीडियो में मैं क्लियर करने वाला हूं। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए। मैं हूं Krishna Sharma, writer and assistant professor. दोस्तों, Traditional Publishing की तरफ बहुत सारे नए राइटर्स जाना चाहते हैं, लेकिन प्रॉब्लम क्या होती है कि स्टार्टिंग में जब आपको कोई बेस नहीं होता है तो जो पब्लिशर्स होते हैं वो आपको आपकी मैन्युस्क्रिप्ट को रिटर्न कर देते हैं, उसे आसानी से एक्सेप्ट करते नहीं है। ठीक है, इसमें आप इंटरनेशनल पब्लिशर्स देख लो चाहे, या फिर आप जो नेशनल लेवल के या रीजनल लेवल के पब्लिशर हैं उनसे ट्राई करके देख लो। लेकिन क्या Traditional Publishing की तरफ जाना चाहिए, उसमें कितना खर्चा हो जाता है, क्योंकि Traditional Publishing में खर्चा भी हो सकता है और आपका फ्री में भी पब्लिश हो सकता है। अब मैं दो चीज़ बता दूं कि Traditional Publishing में खर्चा होता क्यों है और कितना होता है, किस कंडीशन में होता है। पहला, मोस्टली जो पब्लिशर्स होते हैं, अगर फिक्शनल बुक्स हैं, ठीक है, और आप बिगिनर्स हैं, आप पहली बार किताब लिख रहे हैं और फिक्शनल राइटिंग है आपकी, तो ज़्यादातर चांस है कि ट्रेडिशनल राइटर आपसे प्रिंटिंग कॉस्ट लेगा, ठीक है, टाइप सेटिंग, डिजाइनिंग और प्रिंटिंग कॉस्ट लेगा, ठीक है। अगर आप नॉन फिक्शनल्स या फिर टेक्स्ट बुक वगैरह लिख रहे हैं तो चांस है कि वो आपकी जो कंटेंट है उसको देखने के बाद शायद आपसे कुछ नहीं लेगा, ठीक है। इसमें दोनों कंडीशन होती है कि अगर आप फिक्शनल लिख रहे हैं या ना आपका टेक्स्ट बुक है या नॉन फिक्शनल वर्क है, वहाँ आपको रॉयल्टी दोनों कंडीशन में देते हैं 10 to 20%, ठीक है, 10, 12, 13, 15, ये सबका अलग अलग अपना क्राइटेरिया होता है, वो कितना देते हैं। मोस्टली 10-12% वो शुरुआत में आपको रॉयल्टी देते हैं, ठीक है। लेकिन मैंने क्या बताया कि अगर आपका फिक्शनल वर्क है तो वो आपसे जो मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट होगी वो आपसे लेते हैं। उसका रीजन होता है क्यों लेते हैं। देखिए, आप बिगनर्स हैं, आप पहली बार लिख रहे हैं, तो आपका कोई रीडर बेस है नहीं, कोई आपको शायद जानता भी नहीं है, आपके सर्किल में 100-150 लोग होंगे अधिकतम, आप उनसे बोलेंगे तो 10-20 लोग आपकी बुक खरीद सकते हैं, ठीक है, इससे ज़्यादा नहीं खरीदेंगे। तो कोई भी पब्लिशर आप में इन्वेस्ट क्यों करेगा? मान के चलो आपसे वो स्क्रिप्ट, आपकी मैन्युस्क्रिप्ट ले ले और उसको वो अपने पैसा इन्वेस्ट करके प्रिंट करा दे और सभी मार्केटिंग करा दे और उसको कोई खरीदे ना, ठीक है, तो उसका नुकसान हो जाएगा। इसलिए पब्लिशर्स आपसे इतनी पैसे ले लेते हैं जो उसकी मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट होती है शुरुआती, ठीक है, बेसिक लेवल की। इसके बाद दूसरा, तीसरा या चौथा जो भी एडिशन होते हैं बाद में वो आपसे कुछ नहीं लेते हैं, बल्कि आपको रॉयल्टी और देते हैं जो फिक्स करते हैं 10-12%, ठीक है। शुरुआत में कई बार होता है कि शुरुआत में पहली बुक को देख के वो रॉयल्टी की मना कर देते हैं कि सर पहली बुक में हम रॉयल्टी नहीं देंगे, दूसरी तीसरी बुक आप हमारे साथ काम करते हो तो हम आपको रॉयल्टी दिया करेंगे, ठीक है। तो मैं बोलूंगा कि आप किसी भी कंडीशन में आपको एक्सेप्ट कर लेना चाहिए, क्योंकि आप अगर रॉयल्टी के पीछे जाओगे शुरू में तो आपका नाम नहीं बनेगा, और जब तक आप अपना बेस नहीं बनाओगे तो फ्यूचर में आप अर्निंग नहीं कर पाओगे, क्योंकि पहली बार आपने बिना रॉयल्टी के बुक पब्लिश करा दी और उसकी मार्केटिंग पब्लिशर ने कर दी और आपका 1000, 2000 या 10-20 हज़ार का रीडर बेस बन गया, तो नेक्स्ट टाइम आपको वो ऑलरेडी आपको रॉयल्टी देगा और आपसे बोलेगा कि आप हमारे साथ काम करो, ठीक है। अब इसमें कितना पैसा लग जाता है ट्रेडिशनल पब्लिशिंग में, आपसे पब्लिशर कितना पैसा ले लेते हैं? तो मोस्टली ज़्यादातर पब्लिशर जो नेशनल लेवल के हैं, ठीक है, वो मेरे हिसाब से 10, 15, 20 हज़ार से शुरू कर देते हैं और अपने अपने सुविधा के अकॉर्डिंग ले लेते हैं। वैसे मोस्टली 10, 20, 25, 30 हज़ार तक वो जो मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट होती है उसकी कीमत लेते हैं बस। उसमें उनका अपना कोई ज़्यादा रोल रहता नहीं है, क्योंकि ये चीज़ क्या होती है कि अगर आप ट्रेडिशनल पब्लिशिंग करा रहे हैं तो कोई आप पे बिलीव कर रहा है, फिक्शनल वर्क है, गारंटी तो नहीं है कि आपका वो चल जाए, तो आपसे मैन्युफैक्चरिंग, प्रिंटिंग, टाइपिंग कॉस्ट जो होती है उसका खर्चा ले लेते हैं, ठीक है, वो भी केवल एक बार। उसके बाद उसकी अगर मार्केटिंग होने लगती है तो उसका वो आपको 10%, 12% या 15% रॉयल्टी दे देते हैं, ठीक है। तो मैं रिकमेंड करूंगा कि आप पहली बार जा रहे हैं तो ट्रेडिशनल पब्लिशर्स के पास जाएं और वो आपको जो भी पैसे लेते हैं थोड़ा उनको दे दें, बहुत ज़्यादा पैसे ना दें। कई बार कुछ पब्लिशर्स मांगते हैं 1 लाख, 2 लाख, 1.5 लाख रुपए, तो वो ना दें, ठीक है, इतना बहुत ज़्यादा हो जाता है। और दूसरा इसमें मैंने बताया कि आपका कंटेंट बहुत अच्छा है, ठीक है, आप पब्लिशर्स को लग रहा है कि हाँ ये कंटेंट अच्छा है, तो आपको जीरो, आपका कोई भी पैसा नहीं लेगा और आपकी मैन्युस्क्रिप्ट एक्सेप्ट कर लेगा और वो पब्लिश करा देगा, ठीक है। तो इस तरह से भी पब्लिश हो जाते हैं। तो I think आपके दिमाग में जो ट्रेडिशनल पब्लिशिंग से रिलेटेड जो क्वेश्चन थे वो सॉल्व हो गए होंगे। इसके बाद भी अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो आप मुझे, आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में सोशल साइट्स के लिंक मिलेंगे मेरे, वहाँ जाके मुझे फॉलो करके मुझसे क्वेश्चन आज पूछ सकते हैं, डायरेक्ट बात कर सकते हैं, राइटिंग या पब्लिशिंग से रिलेटेड अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है तो। वीडियो पसंद आई तो लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank.